स्वागत है आप सभी का मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी खुसखबरी लेकर हूँ जी हाँ मैं बताना चाहता हूँ आर्मी में जॉब आज आ चुकी है आज है आपका 3 मई 2020 और मैं बताना चाहता हूँ कि कौन से लड़के इस जॉब को देख सकते हैं करोना वाइरस है फि साथी साथ मैं बता दू यदि आप आर्मी की जॉब देख रहे हैं चाहते हैं कि हर समय जो भी जॉब आये आर्मी में आपके जिले में आपके राज में तो आपको घर बैटे नोटिफिकेशन मिले उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए यानि मेरे कहने का मतलब ह नीचे लाल बटम होगा उसको दबा दीजिए चले ठीक है मैं बताओं कहां के लड़के के लिए भरती आर्मी में आई है और साथी साथ यदि इस भरती ज़रूरी थोड़ी ना है कि आपके राज्जी के लिए भरती आती है तो ही आप इस वीडियो को देखेंगे अगर कुछ कडाई हुई है कि नहीं हुई है तो हम जितने भी दुबारे लड़के बरती देख रहें उनके लिए तो बहुत ही इंपोर्टेंट है यह वीडियो चली तो सबसे पहले बता देते हैं आप यहां पे आएंगे यहां पे वीव आल जॉब में क्लिक करेंगे यहां पे क पuresis ौब में आप देख सकते हैं यही पर लिए जितनी भी भारत में भारत के आठाई 100 राजियों के लिए लड़के हो चाहें लड़की हो यहीं पर यहीं से वो apply करते हैं ठीक है, तो चलिए बताते हैं कि लिए उबरती आई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह रैली आज अपडेट हुई है, यह तो कटिहार, यह तो जम्मू कासमीर की रैली है, जिसका डेट है सायव 23 जून तक है, और यह आज रैली आई है, जिसका डे और आप देख सकते हैं देखिए यह पीडियाफ खुल गया यह कहां के लिए पहले यह देख लिए और इसमें क्या क्या लगेगा यह देख लिए और क्या एलिजबिल्टी होनी चाहिए 2020 में कुछ नियम बदला है कि पूराना वाला ही है तो उसे मत देखना भूलिएगा मैं यह दो है भारत का हर्याना राज यह यह साथी यह इस्टेडियम का नाम है यह भरती होगी और यह जगीbasal चर्की दादरी हर्याना में यह भर्ती आई है इसका ओनलाइन स्टार्ट हो चुका है 2 माई से लेकर 15 जून तक इसका ओनलाइन चलेगा जी हाँ 2 माई से 15 जून तक इसका ओनलाइन चलेगा उसके बाद आपकी भर्ती कब होगी जून के बाद आप 15 जून से लगाई ठीक 15 जून के बाद इस टेडियम में जब एड्मिट कार आना इस्टार्ट होगा तो उसके बाद वहाँ पर आई इस टेडियम में जाके आप रैली अटेंड करेंगे साथी साथ आप बता देते हैं कि इसमें एलिजबिल्टी क्या लगती है और कुछ नियम जो बतले हैं वो नियम क्या है आपको कैसे बाहर भागाया जा सकता है यदि कुछ गलत हुआ आपके सर्डिफिकेट में तो यहाँ पे इडिवालों का जैसा कि आप जानते है साड़े सतरह से किसल चाहिए होता है यहां पे एक आक्टूबर निनानवे से लगाई एक मार्च यानि अप्रैल तक होना चाहिए हाइट आपकी एक सतर फिक्स है नहीं हुई तो एक सेंटीमेटर भी कम होगी तो नहीं देख सकते हैं वज़ान आपका पचास केजी फिक्स है पचास ग्राम भी यदि खम होना तो लाट से मारके बगाएंगे वो लोग चेस्ट यहां पर देख सकते हैं सतर रहना चाहिए और पांट सेंटीमेटर तो आपको कांख फाद कर फुलाना ही पड़ेगा क्लाश टेंथ में बिना एडिशनल सब्जेक्ट लगाएं आपको हर एक विसे में 33 नमबर होना चाहिए आप सोचते हैं मेरा एडिशनल सब्जेक्ट संस्क्रीत है या ड्रॉइंग है मैं उसे एड कर देता हूँ और मेरा जो प्रसनल सब्जेक्ट है इंगलिस हो गया मैथ ह हो गया उसमें 31 नमबर है 30 नमबर है तो वहां से आपको लात मार कर भगा दिया जाएगा बड़ी खुसी के साथ ठीक तो यहां तक यह गलती करने क्या परयास मत करना टोटल आलोवर तुम्हारा 45 परसेंट होना चाहिए जैसे भी तुम करो जैसे भी दोबारा एक्जाम दे करता हूं सोलजर कलर्क जैसा कि आप जानते हैं 17 से 23 है एक अक्टूबर 1997 से एक अप्रेल 2003 के बीच में लड़के अपलाई कर सकते हैं इसकी हाइट 62 है और इसकी वजन इसका भी 85 है चेस्ट उतना ही है 12 पास होना चाहिए साथी साथ आलोवर आपका 60% होना चाहिए पूरे स सब्जेक्ट में 50 नंबर यानि 50% होना जरूरी है आगर नहीं हुआ तो भरने की गलती बिल्कुल मत करना क्योंकि इसमें अपना टाइम पैसा समय सब कुछ वेस्ट करोगी ठीक है चलो आगे बता देता हूं यहां पर देख सकते हैं थोड़ा ट्रेड में की नोटिफिकेश है क्लास 10 पास हो ठीक है कोई भी सप्लिमेंट परसेंटेज नहीं चलेगा हर एक विशा में 33 नंबर होना चाहिए यहां पे टोटल जो एवरेज परसेंटेज है वह माइने नहीं रखता है वह आपके लिए बिल्कुल माइने नहीं रखता है चाहे आपका 40 परसेंट क्यों ना हो आप फिर भी ट्रेडमेंट की देख सकते हैं सबसे अच्छी खबर यह है 2020 में बदल गया है जी हां बदल गया है तो खुसी वाली बात यह है कि अब सभी राजू के लिए ऐसा ही ट्रेडमेंट के लिए नोटिफिकेशन आ सकती है या पहले भी साथ ऐसी थी तो इसकी प्रॉपर जानकारी आपको मैं देता रहता हूं चलिए देखे 35 नंबर सिर्फ हर एक विसे में चाहिए यही रिक्वाइमेंट है चलिए यहां पर नीचे सोल्जर ट्रेडमेंट का एक दूसरी है उसमें देख लीजिए ठीक उसके बाद कुछ डॉकुमेंट लीगल है जिन और चीज में छूड मिलेगी अगर आपके पिता जी नहीं है तो आप खुद किसी के पिता बनिए और अपने बच्चों को छूड दिलवाईए जी हां तो निरास होने की कोई बात नहीं है मैं राकेश यादो आपको हरमेशा अपडेट करता रहता हूं आर्मी के बारे में तो यहां पर देख सकते हैं रनिंग के बारे में आप जानते हैं इसके बारे में क्या बताना मेरी ही बेज्जती हो जाएगी रनिंग के बारे में बताऊंगा तो मेडिकल के बारे में सभी लोग जानते हैं क्या क्या मेडिकल में होता है जो नहीं मालूम है कमेंट करो तुर प्रिंस्पल या मैनेजर उसके द्वारा तुम्हारा मनिता प्राप्त होना चाहिए ठीक है समझे चलो आगे बता देते हैं फटाफट फटाफट क्या क्या डोकुमेंट लेके तुम्हें जाना है भरती में जी हां भरती में यहां पर रोकेंगे नहीं एक सेकंड नो नो अभी पितना है बहुत कुछ यहां पे बौर्डिंग को लिके जाना है हर्याणा के है तो वित है आपका फोटोग्राफ वहां रहना चाहिए तैसिलदार का मोहर हुआआ ऐस्मस्यल सेटीफिकटट इस्कुल mail करेक्टरलेटर बनाता प्रदान अंशिमीय का सर्टीफिकट ठीक है तो 10 नंबर फटा फट देंगे आरमी वाले स्पोर्ट सर्टिफिकेट है तो उसमें भी आपको भारी चुट मिलेगे ठीक है और यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे अब नीचे देखिए कुछ इस्पेसल कारण अगर टैटू अगर आ बनवा रखे हो तो लात मार के भगा दिया जायगा इंट वर टैटू नहीं होने ठीक है यहां पे कुछ और नोड़िफिकिशन देख लो सर्टिफिकरट में नाम गलत नहीं होना चाहिए ठीक है यहां पे और आप देख सकते हो क्या- spin चूट मिलती है कोनाैरिक बॉय्याइल ड्रक्स वाग 서 ऑसी दिन के अंदर नहीं होई होनी चाहिए नहीं तो भागा दिया जाएका सलेक्सिन में यहाँ बढ़े महंगी मोई लेक heart और बैक कहीं कोने में फेक देना मुबाइल सिरफ वही लेकर जाना जो कीपेड होगी बड़ी महंगी मुबाइल मत लेकर जाना चोरी हो जाएगी मेरे दोस्त तेका पैसे चल जाएगा ठीक है यहापे नेगटिव मार्क आपको यदि कोई भी डिस मिस एक्टिविटी करते है तो वहां से लात मार के भी भागाया जा सकता है या प्यार से भागाया जा सकता है जादा संपर्ख के लिए यहां के ARO का टेलिफोन नंबर दिया है तुरंत इस पे कॉल करो पता करो यदि मेरी बाते समझ में नहीं आई है तो चैनल को मत सस्क्राइब करो अगर बाते समझ में आई है तो भगवान आपकी मदद करेगा मैं मनाओंगा भगवान जल्दी आपको बढ़ती करा दे और आप हमारे चैनल को यदि सस्क्राइब कर दे तो भगवान तो पक्का आपकी मंदद करेगा ठीक है तो यहां तक वीडियो देखने के लिए जय हिंद गर्दे के साथ